मैं सही निर्णय लेने में विश्वास नहीं करता, मैं निर्णय लेता हूं और फिर उन्हें सही साबित करता हूं। दोस्तों ये लाइन ही काफी है ratan tata के व्यक्तित्व के बारे में आपको बताने के लिए कि ratan tata अपनी जो थॉट प्रोसेस है, अपनी विचारधारा के लिए कितने ज्यादा सजग थे, अपने ट्रस्ट बिल्डिंग प्रोसेस के लिए कितने ज्यादा सजग थे। तो दोस्तों ratan tata अब हमारे बीच में नहीं रहे। ratan tata जी का कल रात को निधन हो गया है और ये खबर तो आपको मिल ही गई होगी। दोस्तों ratan tata जी के बारे में आज हम यहां पर आपको बताने वाले हैं कि आप इनके जीवन से क्या सीख सकते हैं। पूरे विश्व इनसे प्रेरित है, पूरा विश्व इनसे इंस्पायर है। तो मैं आपको ratan tata जी के पूरा जीवन के बारे में बताने वाला हूं, कैसे इनकी शिक्षा की शुरुआत हुई, कैसे यहां तक का इनका सफर रहा है, शुरू से लेकर आखिरी तक हम यहां पे आपको बताने वाले हैं। अब ये लाइन जो आपने अभी यहां पर देखी है ना, इस लाइन का मतलब जो है आप लोगों के लिए भी बहुत मीनिंगफुल है। कई बार हम डिसीजन ले ही नहीं पाते, हम ये सोचते हैं कि गलत होगा, सही होगा, कुछ होगा, ये होगा, वो होगा, और इसी वजह से हम जीवन में हमेशा पीछे रह जाते हैं। देखिए हमारे बड़े बुजुर्गों ने सही कहा था, निर्णय लेना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। निर्णय सही हो या गलत, निर्णय को आपने लिया, डिसीजन आपने लिया और उसको सही करने में जो आपका एफर्ट लगता है वही आपकी सफलता का बहुत बड़ा फॉर्मूला होता है। इसीलिए एक बार आप डिसीजन ले लीजिए, फिर उसके बाद आप पीछे मत मुड़िए। आप हारेंगे या फिर जीतेंगे वो तो बाद में तय होगा, बस आप अपने काम में लगे रहिए। ये आपको ratan tata जी सिखाते हैं। तो दोस्तों आइए ratan tata जी के जीवन के बारे में हम यहाँ पे डिटेल से जानते हैं, सब कुछ यहाँ पे विस्तार समझेंगे। बस आप प्यार से सुनते चलिएगा, समझिएगा, आप इनसे सीखिएगा कि कैसे आप ratan tata जी के प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हुए आप अपने जीवन में बहुत अच्छा कर सकते हैं। ठीक है, तो ratan tata जी, जैसा कि मैंने आपको भी बताया कि मुंबई के अस्पताल में इन्होंने कल आखिरी सांसें ली हैं। दोस्तों ratan tata जी को आपने देखा होगा पिछले दो तीन सालों से जो सोशल मीडिया में फोटो सर्कुलेट होती थी, जो वीडियोस आते थे, उसमें आपने देखा होगा ratan tata जी फिजिकली बहुत कमजोर दिख रहे थे। तो एक आपको पता है कि एक उम्र के बाद आपका शरीर जो होता है वो बहुत ज्यादा कमजोर हो जाता है। एक उम्र के बाद आपके शरीर में वो क्षमता नहीं रह जाती है और ये मार सबको झेलनी पड़ेगी, चाहे कोई कितना अमीर हो, चाहे कोई कितना गरीब हो। ठीक है, तो दोस्तों वही असर ratan tata जी पर देखने को मिल रहा था और कल अचानक से एकाएक बहुत ज्यादा इनकी तबीयत खराब हो जाती है, फिर इनको एडमिट किया जाता है और उसके बाद पता चलता है कि अब हमारे बीच में ratan tata जी नहीं रहे। दोस्तों ratan tata जी का जो वास्तविक नाम है वो है रतन नवल टाटा। यहां पर आप देखिए रतन नवल टाटा इनका वास्तविक नाम है और यहां पे हम इनके पूरे जीवन परिचय के बारे में यहाँ पे समझ रहे हैं।
तो आइए जानते हैं कि इनकी फैमिली की हिस्ट्री के बारे में और इनकी शिक्षा दीक्षा सब कुछ यहाँ पे हम जानेंगे। तो ratan tata जी का जो जन्म हुआ था वो कहाँ पर हुआ? तो ratan tata जी का जन्म हुआ था सूरत के शहर में हुआ था 1937 में, और एक पारसी परिवार में इनका जन्म हुआ है। देखिए ratan tata जी की पूरी आप यहाँ पर फैमिली बैकग्राउंड यहाँ पर देखिए। ratan tata जी के पिताजी का नाम था नेवल टाटा और इनकी माता जी का नाम था सूनी टाटा। ठीक है, यहाँ पर आप देख रहे हैं तो नेवल टाटा और सूनी टाटा यहाँ पर आप देख सकते हैं। नवल टाटा की दूसरी वाइफ भी थी सिमोन टाटा। ठीक है, तो इनकी सौतेली माँ थी ratan tata जी की। नवल टाटा और सुनी टाटा के दो बच्चे यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक है जिमी नवल टाटा और दूसरे ratan tata. जिमी नवल टाटा ratan tata के छोटे भाई हैं। ratan tata और जिमी नवल टाटा के बारे में एक खास सिमिलैरिटी है, इन दोनों ने जीवन में शादी नहीं की। अब इसके पीछे भी बहुत ही रोचक कहानी ratan tata जी के एक प्रेम कहानी है, उसके बारे में भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे सबसे आखिरी में। तो जिमी नवल टाटा और ratan tata की जो लाइफस्टाइल रही है लगभग सेम रही है। हालांकि बहुत ज्यादा न्यूज में नहीं रहे नवल टा, जिमी नवल टाटा, ये भी मैं आपको बता दूं, लेकिन बहुत सारे निर्णय में जब मैंने इनके बारे में पूरा पढ़ा विस्तार से तो मैंने देखा कि टाटा कंपनी को आगे ले जाने में इनका भी बहुत योगदान रहा है। बहुत ही साधारण जिंदगी जीते रहे हैं। अभी जिमी नवल टाटा जिंदा है। आप यहां पर देखिए तो नवल टाटा और सिमोन टाटा की शादी के बाद यहां पर इनका एक बेटा हुआ जिनका नाम था नोएल टाटा। ठीक है, तो नोएल टाटा ratan tata के सौतेले भाई हैं। बताया जाता है कि नोएल टाटा ने ratan tata को बाद में संभाला है और नोएल टाटा की आलू मिस्त्री के साथ शादी हुई और इनके तीन बच्चे हैं। एक का नाम है माया टाटा, दूसरे हैं यहाँ पे नेविल टाटा और तीसरे ली टाटा। तो ये आपने पूरा फैमिली बैकग्राउंड यहाँ पे समझ लिया। अब दोस्तों हम यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। दोस्तों ratan tata शुरुआती दौर पे मानसिक रूप से थोड़ा टूट से गए थे। कारण था जब वे 10 साल के थे तो इनके माता और पिता के बीच में झगड़ा होने लगा। माता पिता के झगड़े की वजह से दोनों के बीच में डाइवोर्स हो गया और डाइवोर्स होने की वजह से जब दोनों माता पिता यहां से अलग हो गए तो जो पूरा काम था, पूरा जो जिम्मा था पढ़ाई का, उनका देख रेख का, उनके पालन पोषण का, तो दादी ने इनका पूरा ध्यान रखा। तो आप यहाँ पे दादी जी की फोटो देख रहे हैं, नवाज बाई टाटा इनका नाम था और उन्होंने बहुत ही बहुत ही ध्यान से इनकी परवरिश की, बहुत दे, बहुत देखभाल किया और ratan tata जी इनको बहुत ज्यादा प्रेम करते थे, बहुत प्यार करते थे अपने दादी से, क्योंकि छोटे से जो परवरिश संस्कार था उनकी दादी ने दिया था, तो सब कुछ दादी से ही इनको मिला था, क्योंकि 10 वर्ष की उम्र बहुत छोटी होती है और अगर उस समय आपसे माता पिता बिछड़ जाएं तो आपका जो बचपन होता है बहुत इम्बैलेंस हो जाता है। बिना माता पिता के जो बच्चे का जीवन होता है वो बहुत अधूरा होता है। आप ये चीज महसूस कर सकते होंगे और वो खासकर वो बच्चा जानता होगा जिनके माता पिता नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों ratan tata की जो शुरुआती शिक्षा थी, शुरुआत में जो एजुकेशन थी, वो इन्होंने मुंबई और शिमला में की। मुंबई शिमला में इन्होंने पढ़ाई की और अपनी हायर एजुकेशन के लिए अमेरिका गए और ब्रिटेन भी गए, वहां पे इन्होंने पढ़ाई की और हार्वर्ड बिजनेस स्कूल से इन्होंने एडवांस मैनेजमेंट प्रोग्राम किया 1975 में। तो जो इनकी शुरुआती शिक्षा थी बहुत ही हायर लेवल पे थी। जब इन्होंने अपना पूरा पढ़ाई पूरा कर लिया, अपनी पूरी पढ़ाई कंप्लीट कर ली, तो बहुत बड़े बड़ी जो कंपनियां हैं, जो लॉस एंजलिस में है, कैलिफोर्निया में है, वहां पे रहे और बड़ी बड़ी कंपनियों के साथ इन्होंने काम किया, जैसे जोन्स हो गई, एमॉन्स हो गई, आईएमबी हो गई, बड़ी बड़ी कंपनियों में काम किया। जब इन्होंने कंपनियों में काम किया तो कंपनियों के तौर तरीकों को सीखा, वहां से बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस लिया, वहां पे उन्होंने तजुर्बा लिया। उसके बाद ये वापस भारत लौटे तो इनको बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां यहां पे मिलना स्टार्ट हो गई। और सबसे पहले जो जिम्मेदारी मिली थी वो 1971 में मिली थी। टाटा समूह के एक यहाँ पे कंपनी थी जो टीवी और वीडियो बनाने का काम करती थी, ठीक है। तो उस कंपनी का नाम था नेल्को। इसके ये मैनेजिंग डायरेक्टर बनाए गए। नेल्को के ये यहाँ पे प्रभारी निदेशक का इन्होंने पदभार संभाला। और जब ये कंपनी संभाल रहे थे तब कंपनी घाटे में चल रही थी और इनके लिए चैलेंज था कि आते ही आपको घाटे कंपनी को प्रॉफिटेबल बनाना है। लेकिन दोस्तों कहा जाता है ना, जैसे मैं आपको पहली लाइन बताई थी कि ये निर्णय लेते थे और उसको सही साबित करते थे। निर्णय सही या गलत है तो बाद में डिसाइड होगा, इनका बस डिटर्मिनेशन इतना पक्का था। इसी प्रकार से हमको हमारे जीवन में डिटर्मिनेशन बना के चलना चाहिए कि हम कोई भी निर्णय लें, बस हमको उसको सही साबित करना है, ठीक है। तो दोस्तों इन्होंने अपनी स्किल से, अपनी क्वालिफिकेशन से योग्य तो थे ही, तीन साल के अंदर ही कंपनी को बहुत ही प्रॉफिटेबल बना दिया। जो कंपनी के शेयर थे वो दो परसेंट से सीधे बीस परसेंट तक यहां पे पहुंचा दिया इन्होंने। दोस्तों बाद में इमरजेंसी लगी 1976 में, आपको पता है। और जब इमरजेंसी लगी हुई थी तो दुनिया ही दुनिया ही नहीं, भारत ही नहीं, दुनिया भर की जितनी भी कंपनीज थी इमरजेंसी की वजह से लॉस में हुई, क्योंकि सब पे इफेक्ट पड़ता है। आर्थिक मंदी आई, जिसकी बात से बहुत सारे कंपनी को चैलेंजेस फेस करने पड़े। और 1977 में यूनियन कर्मचारियों ने हड़ताल कर दिया, इसकी वजह से टाटा ग्रुप को नेल्को कंपनी को बंद करना पड़ा। तो दोस्तों ये इनका सफर यहां से स्टार्ट होता है। ऐसी बहुत सारी इनको जिम्मेदारियां मिली हैं, बहुत सारी ऐसी कंपनी बीच में जो घाटे में थी इनको यहाँ पे मिली। मैंने बस आपको एक इंस्टेंस बताया है, एक कहानी बताया। एक और बड़ी कहानी मैं आपको बताता हूं इंडिका की। ये गाड़ी आप अपने मम्मी पापा से पूछिएगा, उस समय उनके दौर की गाड़ी होगी, और उस समय टाटा इंडिका लॉन्च हुई थी।
टाटा मोटर्स ने यहाँ पे मोटर मार्केट में कदम ही रखा था और टाटा इंडिका लॉन्च की। टाटा इंडिका लॉन्च करने के बाद कंपनी को बहुत सारे चैलेंजेस फेस करने पड़े, इतनी प्रॉफिटेबल नहीं, मतलब इतनी प्रॉफिटेबिलिटी नहीं थी, इतनी ज्यादा कंपनी चल नहीं रही थी। जिस एक्सपेक्टेशन से टाटा मोटर्स ने इसको लॉन्च किया था वो यहाँ पे इनको वैल्यू उस चीज की नहीं मिली, बुरी तरीके से पिट गई कंपनी, बहुत ज्यादा नुकसान में थी। तो दोस्तों बिल फोर्ड है यहाँ पर, आप देखिए, आपने फोर्ड मोटर्स नाम सुना होगा, बड़ी बड़ी आजकल जैगुआर, लैंड रोवर ये सब एक्वायर कर लिया टाटा ने। लेकिन इसकी कहानी थोड़ी उल्टी है। देखिए, जब कंपनी लॉस में थी इंडिका टाटा मोटर्स, तो उस समय जो बिल फोर्ड थे इनकी मुलाकात हुई ratan tata से। जब ये बात कर रहे थे तो बिल फोर्ड ने एक ऐसा वाक्य कह दिया जो इनको दिल में लग गया। बिल फोर्ड ने कहा कि हम आप पर एहसान कर रहे हैं, आपका मैनेजमेंट इतना गंदा है, आपकी कंपनी का जो तौर तरीका है, जो प्रक्रिया है वो बहुत ही गलत है, फिर भी हम आपकी कंपनी को खरीद रहे हैं, हम आप पर एहसान कर रहे हैं। ये बात यहाँ पे ratan tata को दिल पे लग गई। ratan tata ने फैसला किया कि मैं वापस से कंपनी को बड़ा करूँगा, वापस से मैं मेहनत करूँगा, दिन रात एक कर दूँगा। तो दोस्तों वो डील जो थी, जो दोनों के बीच में होने वाली थी, वो कैंसिल हो गई और यहाँ पे ratan tata ने फैसला किया, वापस से कंपनी को प्रॉफिटेबल बना दिया। लेकिन दोस्तों कहते हैं ना, दिन बदलते हैं। जैगुआर लैंड लैंड रोवर जो आपने नाम सुने हैं, जो फोर्ड था वो नुकसान में पहुँच गया। और 2008 में वक्त बदला और इन्होंने अपने अपमान का बदला दूसरे पॉजिटिवली लिया, रिवेंज में नहीं लिया। तो फोर्ड के जो मालिक है बिल फोर्ड, ये वापस पहुँचे और इन्होंने कहा कि हमारी कंपनी बड़ी नुकसान में चल रही है, हम इसे संभाल नहीं पा रहे हैं, आप इसे खरीद लीजिए। तो 9300 करोड़ रुपए की यहाँ पे डील हुई। तो दोस्तों इस कहानी से आपको क्या सीख मिलती है कि अगर आपके अंदर लगन है, आपके अंदर आ, काम करने का जज्बा है, आप यहाँ पे दृढ़ संकल्पित हैं, तो आपका बुरा दिन भी अच्छे दिन में बदल सकता है। एक समय था जब टाटा मोटर्स को खरीदने के लिए बिल फोर्ड ने अपमानित किया, आज बिल फोर्ड वापस से टेबल में बैठे। ratan tata इतने सिंपल और साधारण व्यक्ति थे, उन्होंने कुछ भी नहीं कहा और उन्होंने कहा कि आप बताइए आपकी कंपनी की क्या कीमत है, और डील हुई। और जैगुआर लैंड रोवर आज आप देखिए, ये भी अपने आप में आज बहुत बड़े स्तर पे पहुँच गए हैं, क्योंकि जो पीछे क्वालिटी बनाई, जो पीछे इसमें फंडामेंटल पे काम किया यहाँ पे टाटा मोटर्स ने, तो इनकी यहाँ पे वैल्यू जो है वो बढ़ गई। तो दोस्तों ये कहानी आपको जीवन में, आपके जीवन में बदलाव के लिए है। बहुत सारे लोग निराश हो जाते हैं, हताश हो जाते हैं और अपने किए गए कार्य को हमेशा प्रायश्चित करने लगते हैं। प्रायश्चित मत करिए, उसकी जगह पर आप एक्शन लीजिए और आप आगे बढ़िए। दोस्तों एक और आपको कहानी बताता हूँ जो नैनो की है।
एक समय की बात है जब ratan tata एक जगह से गुजर रहे थे, बारिश हो रही थी और वहां पे एक पति पत्नी हस्बैंड वाइफ थे और बारिश में भीग रहे थे। ratan tata सुनते हैं, उनकी वाइफ कहती है काश गाड़ी एक या डेढ़ लाख रुपए की आती तो हम उसे खरीद सकते थे, हम अफोर्ड कर सकते थे। तो साथियों ये बात वहां पे ratan tata ने सुन ली। ratan tata को लगा कि हमारे देश के नागरिकों को इसकी जरूरत है, तो उन्होंने फैसला किया कि मैं एक लाख रुपए में कार को लॉन्च करूंगा। आपको पता होगा नैनो कार लॉन्च की, हालांकि उन्होंने हमारे देश के नागरिकों के लिए लॉन्च किया था, मिडिल क्लास के फैमिली के लिए लॉन्च किया था ताकि वो अफोर्डेबल रहे। लेकिन दोस्तों शायद हमारे देश के लोगों को ये पसंद नहीं आई ये कार और कुछ इसमें फॉल्ट थी और एक लाख रुपए में कार बना पाना बहुत मुश्किल था, उसके पार्ट्स इतने, फिर टैक्स लगते हैं, सारी कुछ देखना पड़ता है, बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं। उद्योगपति बनना इतना आसान नहीं होता, बिजनेसमैन बनना इतना आसान नहीं होता, इतनी बड़ी कंपनी को चलाना आसान नहीं होता है। बोल देना और उस चीज को कन्वर्ट करने में बहुत जमीन आसमान का अंतर होता है। नैनो तो बन गई, लॉन्च भी हो गई, हालांकि उतना रिस्पॉन्स अच्छा नहीं आया, फिर बाद में नैनो को यहां पे बंद करना पड़ा। तो ऐसा नहीं है कि इनका सफर हमेशा उत्कर्ष पे ही रहा, ऐसा नहीं था। कभी डाउनफॉल भी आया, कभी ऊपर गए, कभी डाउनफॉल आया, कभी ऊपर गए, कभी डाउनफॉल आया। ऐसे ही हमारे व्यक्ति, हर व्यक्ति के जीवन में आपको देखने को मिलेगा। तो ratan tata जी के अगर सफरनामे को देखें तो इन शॉर्ट्स में थोड़ा मैं आपको बता दूं, 1937 में ratan tata का जन्म मुंबई में हुआ था, ठीक है, और आर्किटेक्चर इंजीनियरिंग की पढ़ाई इन्होंने अमेरिका में की। 1962 में टाटा इंडस्ट्रीज में बतौर सहायक टाटा समूह में शामिल हुए थे और फिर 1924 में टाटा सन्स के बोर्ड में डायरेक्टर बनाए गए। 1981 में टाटा इंडस्ट्रीज के अध्यक्ष बनाए गए। 1986 से 89 में एयर इंडिया के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया। अभी मैं आपको बता दूं, एयर इंडिया को भी टाटा ही नहीं एक्वायर किया है। आप नमक से लेकर के हवाई जहाज तक ऐसा कहीं नहीं है जहां पे इनका इन्वेस्टमेंट ना हो। और आपको बता दूं मैं कि दुनिया के सबसे अमीर इंसान हो सकते थे, लेकिन इन्होंने कभी भी अपने बारे में नहीं सोचा। इन्होंने यहां पे सोचा कि हम किस प्रकार से कंपनी को ग्रो करें, देश को ग्रो करें और विश्व का कल्याण करें। जो बिजनेसमैन होता है, आजकल का बिजनेसमैन इतना खतरनाक हो गया कि वो जहर बेचने को तैयार है। जहर बेच करके लोगों से पैसा कमा लेगा, लोगों की जान लेकर के पैसा कमा लेगा। लेकिन इन्होंने बिजनेस को एक मोरालिटी से जोड़ा। मोरालिटी मतलब होता है हम व्यापार तो करेंगे, हम मुनाफा तो कमाएंगे, लेकिन उसी मुनाफे को हम लोगों तक डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। हम ऐसा व्यापार खड़ा करेंगे कि आने वाले समय में आने वाले समय में हम इसको इस ऊंचाई पे लेके जाएंगे कि लोगों की भलाई के लिए हम जो भी काम करेंगे, लोगों के विश्वास के, लोगों के ट्रस्ट के लिए। दोस्तों 1991 में टाटा सन्स के जो अध्यक्ष थे और टाटा ट्रस्ट के जो अध्यक्ष हैं 1991 में बने। भारत सरकार ने 2008 में पद्म विभूषण सम्मानित किया। 2012 में टाटा सन्स के मानद अध्यक्ष पे अपॉइंट किए गए। अभी मैं आपको लिस्ट दिखा दूंगा तो आप जो है गिनते गिनते थक जाएंगे। इनको इतने सारे अवार्ड्स मिले हैं, इसमें तो मैं आपको बता नहीं सकता, इतने सारे देशों ने इनको अवार्ड्स दिए हैं, पूरी लिस्ट की भरमार पड़ी हुई है, ठीक है। तो एक ऐसे शख्सियत थे, एक ऐसी पर्सनालिटी थे, हमारे देश को नुकसान हुआ है, इनके परिवार को बस नुकसान नहीं हुआ है, इनके आप समझिए कि हर एक व्यक्ति को नुकसान हुआ है, क्योंकि ये विजनरी पर्सन थे। इनका जो भी स्कीम्स होती थी, जो भी इनकी प्लानिंग होती थी, वो देश के जो ग्रास रूट लेवल पे व्यक्ति है उस सोच के, उसकी जरूरत के हिसाब से प्लानिंग करते थे। दोस्तों टाटा ग्रुप से इन्होंने रिटायरमेंट ले लिया, 21 साल तक टाटा ग्रुप की इन्होंने सेवा करी है और 2012 का वो डेट है 28 दिसंबर की, जब इन्होंने टाटा ग्रुप की जितनी भी कंपनीज से उन्होंने रिटायरमेंट ले लिया और अपने कार्यकाल में इन्होंने टाटा कंपनी के रेवेन्यू को 40 गुना बढ़ा दिया और प्रॉफिट 50 गुना से ज्यादा बढ़ा दिया। और दोस्तों इनकी स्किल की वजह से आज टाटा ग्रुप की 100 से ज्यादा कंपनियां हैं, 100 से ज्यादा देशों में इनकी बिजनेस चल रहे हैं और 7 लाख से ज्यादा एम्प्लॉइज काम कर रहे हैं। और इन्होंने अपने प्रॉफिट का 66% डोनेट भी किया है। मैंने आप, मैं आपको बता रहा था ना कि लाइफ में ऐसा एग्जाम्पलरी पर्सन देखने को नहीं मिलेगा। जब कोरोना का समय था दोस्तों, आपको याद होगा, कोरोना के समय हमारे देश को बहुत ज्यादा पैसे की जरूरत थी। सबसे ज्यादा, सबसे आगे इन्होंने अपने हाथ बढ़ाए। जब यहां पे पूरा हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी बंद थी, बिजनेसमैन सोच रहा था कि कैसे मैं अपने बिजनेस को बचाऊं, कैसे मैं अपने पैसे को रोक के रखूं, और ये पैसे बांट रहे थे। तो ये ऐसे व्यक्ति थे टाट-, ratan tata, जो आप देखो इनके हर एक डिसीजन में, इनके लाइफ के हर एक मोमेंट में केवल एक ही, एक ही था, देश हित, राष्ट्र हित, विश्व कल्याण। दोस्तों एक बहुत वैसी कहानी मैं आपको बता रहा हूं जो टाटा, ratan tata से रिलेटेड है। लाइफ में बहुत सक्सेसफुल हुए, लेकिन एक जगह ये अनसक्सेसफुल रहे, और वो है प्रेम की कहानी। देखिए हर लाइफ का, हर एक जीवन में आप देखो, हर एक व्यक्ति का एक पर्सनल लाइफ होता है, जहां पर, अ, वो उस पर्सनल लाइफ में, अ, वो कभी टूट जाता है, कभी बन जाता है। तो ratan tata की जो प्रेम कहानी थी थोड़ी अधूरी सी रह गई, और ऐसा बताया जाता 3 से 4 बार उनके साथ हुआ है कि जिस लड़की से प्रेम करते थे, जो सबसे पहली लड़की थी, वो यहाँ पे ब्रिटेन से बिलोंग करती थी, ठीक है। तो ratan tata मतलब उनका यहाँ पे शादी होने ही वाला था उस लड़की के साथ, और बाद में दादी जी की तबीयत खराब हो जाती है। और 1962 की बात है, उस समय इंडिया और चाइना का वॉर चल रहा था, ठीक है। तो इंडिया चाइना के वॉर के बीच में ये वापस लौटे, दादी से बहुत प्यार करते थे क्योंकि पालन पोषण सब कुछ दादी ने ही किया था, इनका देख रेख सब कुछ। तो दोस्तों ये कर्तव्य भी है, ये धर्म भी है किसी भी व्यक्ति का कि अपने दादी के लिए, अपने जो जिन्होंने इनका पालन पोषण किया उसके लिए खड़ा रहे। तो ये वापस आ गए। इस बात से इनकी जो होने वाली वाइफ थी वो गुस्सा हो गई और उन्होंने फैसला किया कि वो शादी नहीं करेंगी। उन्होंने बताया भी नहीं, उन्होंने शादी भी कर ली। अब चूंकि अपने बात के पक्के थे, अपने जो बात ये कहते थे उसी पे अमल रहते थे। उन्होंने कहा था कि मैं तुमसे ही शादी करूंगा, मैं किसी और से शादी ही नहीं करूंगा। तो ratan tata, आप समझ रहे हो, विश्वास की मूर्ति थे ratan tata. ऐसी बहुत सारी कहानियां हैं। जब साइरस मिस्त्री के साथ विवाद था, आपको याद होगा कि साइरस मिस्त्री को उन्होंने कंपनी से निकाल दिया था और वो मामला था चाइना और भारत की डील का, और उसमें चाइना ने कहा था कि आपने हमारे वादे को पूरा नहीं किया तो आप हमें पैसे वापस कर दो। साइरस मिस्त्री इसके खिलाफ थे। बाद में टाटा ने कहा कि जो आपने वादा किया है आपको करना पड़ेगा, और फिर टाटा ग्रुप ने पैसे लौटाए चाइना को। और दोस्तों आपको एक और इंसिडेंस मैं आपको बता देता हूं। एक इंसिडेंस और है, जब हमारे मुंबई का, मुंबई में हमला हुआ था 26/11 का, आपको याद होगा, तो उस हमले में बहुत ज्यादा नुकसान हुआ था। तब इन्होंने एक टेंडर निकाला था, उसमें पाकिस्तान का कोई बड़ा व्यवसायी था, वो बहुत ही सस्ते रेट में मरम्मत करना चाहता था और टेंडर को पास कराना चाहता था। लेकिन जब उनको पता चला कि वो व्यक्ति पाकिस्तान से बिलोंग करता है, तो उन्होंने कहा कि इस टेंडर को मैं लूंगा ही नहीं। जिस देश के नाग, जिस देश के व्यक्तियों ने हमारे भारत में आकर के, आतंकवादियों ने भारत में आकर के हमला किया, हमारे लोगों पे हमला किया है, हम उनको कैसे टेंडर दे सकते हैं? तो ऐसी बहुत सारी कहानियां हैं जो इनके जीवन से संबंधित है। तो मैंने आपको प्रमुख बातें समझाई हैं और इस 20 मिनट के वीडियो में मैंने पूरा आपको सरल भाषा में इनके लाइफ के बारे में सब कुछ समझाया है। और अगर आपको अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों को भी बताइएगा, वो इनसे कैसे इंस्पायर हो सकते हैं, कैसे जीवन के उतार चढ़ाव में हमें आगे अपनी लाइफ मैनेजमेंट करनी चाहिए, आप ratan tata जी से सीख सकते हैं। तो साथियों, मैं इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करता हूं। ratan tata जी के लिए हम यहाँ पे दो मिनट का मौन रखेंगे और जैसे वीडियो खत्म होगा तो आप जहां भी हैं, आप जैसे भी हैं, दो मिनट का मौन, दो मिनट की शांति आप रखिएगा और इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूं। ठीक है, R I P legend Ratan Tata, आप हमारे दिलों में हमेशा रहेंगे, आप हमारे दिलों में हमेशा राज करेंगे। जय हिंद, जय भारत।